प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ जिस महागठबंधन के दावे किए जा रहे थे, कैराना की जीत के बाद जिस एकता पर विपक्ष बल्ले बल्ले कर रहा था, अब उसी में दरार की खबर है। केजरीवाल के मसले पर सारा विपक्ष एक तरफ है, congress अलग, समाजवादी पार्टी और bsp congress को जोर का झटका धीरे से देने की तैयारी में है। इस बीच bjp के समर्थकों, JDU और शिवसेना भी केजरीवाल के समर्थन में बोल रहे हैं। मतलब ये कि गठबंधन की तस्वीरों पर भीषण सस्पेंस है। मैं सबसे पहले जूही जी आपसे ही पूछना चाहती हूं, क्योंकि दरअसल जो समाजवादी की पार्टी की तरफ से जो मामला निकलकर सामने आया, उसके बाद यह स्पष्ट होता जा रहा है कि जो पहले से आशंका जताई जा रही थी कि अगर इतनी सारी पार्टियां एक साथ आती हैं तो क्या यह मुमकिन है कि सबको मनमाफिक सीट मिल जाए, सबको मनमाफिक अपना agenda मिल जाए। अब यहां पर congress क्या वाकई सिर्फ दो ही सीटें उत्तर प्रदेश के अंदर या सिर्फ अटकलें हैं?
श्वेता जी, हमारी जो कंक्रीट बातचीत चल रही है अलायंस के लिए वो bsp से चल रही है। आरएलडी के साथ हमने मिलकर चुनाव लड़ा, पीस पार्टी, निषाद पार्टी, अन्य भी पार्टियां हैं जो उत्तर प्रदेश के बाहर हैं जिनसे हमारी बात चल रही है। congress से हमने पहले ही कहा कि congress एक बड़ी पार्टी है, नेशनल पार्टी है, उनकी रीच हमसे ज़्यादा है, तो वो कैसे इस गठबंधन में जो उत्तर प्रदेश की पार्टियों का और अन्य पार्टियों का भी जो उत्तर प्रदेश के बाहर है, मजबूत है, रीजनल पार्टीज हैं, कैसे शामिल होगी ये उनको निर्णय करना है। कहीं कहीं उनकी bjp से डायरेक्ट फाइट है, कहीं कहीं हम मजबूत हैं, तो अकोमोडेशन का नज़रिया उनको देखना पड़ेगा। बाकी ऑपोजिशन पार्टीज में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है और एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम भी बनाया जा रहा है जिसके तहत ही हम election लड़ेंगे। केवल नकारात्मक रूप से कि रीजनल पार्टीज को bjp को हराना है ये मुद्दा नहीं होगा। तो मुझे आशा है कि हम लोग ज़रूर एक मजबूत गठबंधन तैयार करेंगे। बाकी congress कैसे करती है, कैसे आती है, दो सीटें हम पहले भी उनके लिए छोड़ते थे, ये निर्णय उनको करना है श्वेता जी।
मतलब इस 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 बूंदे में दम है कि अमेठी, रायबरेली दो सीटें जहां पर वो मजबूत हैं वहां पर रहें, लेकिन राज्य के अंदर सीनियर पार्टी नहीं है।
जी।
इतना ही ना जूही जी? सीनियर पार्टी यूपी में नहीं है वो,
राज्य के अंदर हम मजबूत पार्टी है, bsp मजबूत पार्टी है जी।
ठीक है।
राज्य में वो सीनियर पार्टी नहीं है, हम मजबूत हैं, bsp मजबूत है जी।
रोहन गुप्ता जी, एक तो उत्तर प्रदेश के अंदर यह सुनने को मिल रहा है, दूसरा मायावती कहती हैं कि मध्य प्रदेश में चुनाव होंगे तो सारी की सारी सीटों पर मैं लड़ूंगी, मुझे किसी तरह से सीटों का बंटवारा नहीं चाहिए, ऐसे महागठबंधन बनेगा।
जी। देखिए, अभी जिस प्रकार से राजनीति हमने दिल्ली में भी देखा कि जिस प्रकार से एक विचारधारा की लड़ाई पूरे देश में चल रही है, अभी जूही जी ने बोला वो मैंने सुना, पर आने वाले दिनों में काफी समय बाकी है। जिस प्रकार से विपक्ष एक अभी यहाँ जब विचारधारा की लड़ाई है, छोटी मोटी चीजें इधर उधर।
लगता है कि महागठबंधन बनेगा और पूरे देश में bjp को एक ऐसी टक्कर देगा कि जिस प्रकार से एक अलग प्रकार की राजनीति आज bjp जो कर रही है, जहां पे किसी की सुनवाई नहीं है, उसको रोकने का काम ये सारे लोग मिलकर करेंगे और उसमें सफल होंगे।
संबित।
देखिए, ये जो सिलसिला चल रहा है, अभी मैंने सुना सबको, उस सिलसिले के अंत में जब चुनाव हो जाएगा तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं congress पार्टी के कार्यकर्ता राहुल जी को बोल रहे होंगे, ये कहाँ आ गए हम यूं ही साथ चलते चलते। ये समाजवादी पार्टी और बसपा के साथ चलते चलते आज अस्तित्व समाप्त हो गया। और जूही जी इससे और स्पष्टता के साथ क्या कहती, उन्होंने दो सीटों का टिमटिमा जो है, झुंझुना जो है, congress पार्टी को आज आज तक के डिबेट में दे दिया। तो स्वाभाविक रूप से आज मैं, मैं रोहन जी, मैंने आपके बीच में नहीं बोला था, सुन लीजिए।
संबित जी,
देखिए, congress मुक्त भारत के विषय में, congress मुक्त भारत के विषय में भारतीय जनता पार्टी कहती थी congress के संस्कारों से हम कैसे, हमें मुक्ति कैसे मिलेगी, मगर संपूर्ण रूप से congress देश से कैसे मुक्त हो जाएगी, आज कहीं ना कहीं वो महागठबंधन दिखा रही है। congress पार्टी जो अपने आप को भारतवर्ष का सबसे पुरानी और सबसे बड़ी पार्टी कहती थी, जो हमेशा सीट की बंटवारा करता था कि आप समाजवादी पार्टी इतनी सीट लेगी, बाकी पार्टी इतने सीट पे लड़ेंगे, आज वो झोली फैलाकर वो खड़े हैं कि जो भी भिक्षा में मिल जाए उतना चलेगा, मगर कुछ तो दीजिए।
संबित जी,
अगर सब
नहीं नहीं, पर ये तो ये तो यूपी की बात हो रही है ना। आप देखिए, आपसे सीधे टक्कर तो उनका मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में है,
श्वेता जी,
ठीक है, मैं इसका उत्तर बिल्कुल
पंजाब में वो रहेंगे सीनियर पार्टनर के तौर पर।
और आप इतने बाई बाई election हार चुके हैं,
संक्षेप में और 10 सेकंड में देता हूं। रो, रोहन भाई, रोहन भाई, रोहन भाई रुक जाइए अभी। देखिए, उत्तर प्रदेश, बिहार और बंगाल कुल मिला के 170 सीट के आसपास बैठती है, 167 टू बी प्रिसाइज, अगर मैं ठीक हूं तो। अगर 167 सीट पर दो पे कहीं उत्तर प्रदेश और बिहार में आप पूछ, अब बिहार और बंगाल में आप पूछ लीजिए कितने सीट पे ममता इनको लड़ाने के लिए तैयार है और लालू जी कितने सीट पे लड़ाने के लिए तैयार है, तो कुल मिला के 5 सीट निकलेंगी। अगर 150, 170 पे 5 सीट पे लड़ रही है तो पूरे देश में अगर 150 से कम सीट पे congress लड़ रही है तो आप सोच लीजिए, it is a suicide note for Congress party, जो congress पार्टी खुद लिख रही है।
इसका मैं जवाब देना चाहूंगा।
जी।
देखिए, सबसे पहली बात संबित जी का मैं हम, हमेशा जब डिबेट देखता हूं तब वो congress फोबिया से पीड़ित हो चुके हैं। वो कहीं ना कहीं congress और राहुल जी के बाहर की बात ही नहीं कर पाते, कहीं ना कहीं बहुत दिल से दुखी हैं। उनको मैं एक जवाब देना चाहूंगा कि यही congress है।
अरे मुझसे सवाल congress के बारे में पूछा गया, महागठबंधन के बारे में, दुखी क्यों होऊंगा मैं?
सुनिए सुनिए, अभी मैं आप, मैंने आपकी बात, मैंने आपके आराम से बात सुनी, सुनिए ना, अब सुन लीजिए।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए।
सबसे बड़ी चीज, पूरे देश में मध्य प्रदेश हो या राजस्थान हो, हमने देखा है कि कैसे बाय इलेक्शंस में congress की दो दो लाख वोटों से जीत हुई है। तो जनता आपके खिलाफ है संबित जी, कब तक आप congress और राहुल जी की बात करेंगे, कब तक तो अंदर का ध्यान टटोलिए। आप एक सीनियर प्रवक्ता हैं, हमेशा आप congress की बात करते हैं।
चिंता मत करिए, 2019 के बाद कोई भी राहुल जी और congress की बात नहीं करेगा, आपकी मुराद पूरी होगी।
सुनिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए, साढ़े चार साल के बाद श्वेता जी मेरी मेरी बात को खत्म करने जाए, दो मिनट, दो मिनट दीजिए।
नहीं नहीं, लेकिन लेकिन रोहन जी, आपकी उस बात से ये बात चलिए आप कर ले, लेकिन उससे ना कोई, आप जो जिस मुद्दे पर हम डिबेट कर रहे हैं उस मुद्दे से ये जुड़ नहीं रहा है आपका। ठीक है, उपचुनावों पर हमने बहुत सारे डिबेट्स किए हैं।
नहीं, मैं कर रहा हूं, मैं कर रहा हूं, उसको जो, मैं जोड़ रहा हूं। पूरे देश में, पूरे देश में श्वेता जी, जिस प्रकार से एक bjp विरोधी जो माहौल बन रहा है, congress ही एक नेशनल पार्टी है। कई राज्य ऐसे हैं जहां पे congress की स्थिति इतनी मजबूत नहीं है, पर पूरे देश के परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो महागठबंधन बनेगा।
नहीं, यूपी में मान रहे हैं आप, यूपी में दो सीटें अगर दी जाएँगी तो स्वीकार होगा।
नहीं, यूपी में देखिए वहां पे एक चीज, एक चीज नहीं, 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 बिल्कुल नहीं। मैं ये मान रहा हूं कि congress कंपेयर टू एसपी और bsp वहां पे दोनों सीनियर पार्टी है, congress साथ में बैठेगी। जब विचारधारा की लड़ाई है, congress को एक हम लोग भी हमारा आंकड़ा रखेंगे, ऐसा नहीं कि डिबेट पे सीट्स डिसाइड हो, इसका एक समय आएगा।
दस सेकंड बचे।
पर मुझे ये नहीं पता तिलमिलाहट संबित जी में क्यों है इतनी, क्यों? अगर आपको अपने काम पे इतना भरोसा है तो विपक्ष कुछ भी करे, आपको कहां चर्चा करने की जरूरत है। आपको पूर्ण बहुमत मिला, आप देश के लिए कुछ नहीं कर पाए, इसलिए आपको congress और राहुल जी की बात करनी पड़ रही है। और कहीं ना कहीं मन में आप जानते हैं कि आपको कितनी तिलमिलाहट है।
जी
चलिए अब मैं उसका जवाब देता हूं।
अगर आप मोदी जी के काम से, उनकी नीतियों
चलिए, आ, आपको
रोहन जी
से
दो सीटें मंजूर
आपका
और उनके ड्रामा से आश्वस्त है,
नहीं है, उसको लेकर मिल बैठ के आप लोग आगे बात करेंगे, यानी उसको हम फाइनल आपके सम, जी।
देखिए, रोहन भाई का बड़ा सम्मान करता हूं, अच्छे व्यक्ति है, उनके मन की मुराद पूरी हो। congress पार्टी और राहुल जी की बात कोई ना करे, अच्छी बात है। उन्नीस के बाद मुझे लगता भी नहीं है जिस प्रकार से अगर दो सीट पे उत्तर प्रदेश में लड़ेगा तो कौन राहुल जी की बात करेगा और कौन congress की बात करेगा, खुद congress ही नहीं करेंगे।
आप अपने अहंकार में संबित जी आगे बढ़िए, हम आपके साथ हैं।
मगर एक लार्ज सर सर सुन लीजिए, अब मैंने आपको सुना सर, ऐसे आप अच्छे व्यक्ति हैं सर, सुन लीजिए। आप देखिए, आप बड़े राज्य चार ले लीजिए, उत्तर प्रदेश ले लीजिए, आप बिहार ले लीजिए, आप बंगाल ले लीजिए, आप तमिलनाडु ले लीजिए, आप आंध्र प्रदेश ले लीजिए, आप तेलंगाना ले लीजिए, आप उड़ीसा ले लीजिए। आप मुझे बता दीजिए इन राज्यों में congress को कितनी सीट कौन देने वाला? चंद्रबाबू नायडू congress को एक सीट देंगे? चंद्रबाबू नायडू तो राजी नहीं हो रहे हैं सीट देने के लिए। आप दिल्ली ले लीजिए, दिल्ली में यह विवाह होगा क्या? आम आदमी देखिए अभी बाराती इकट्ठे, मेरे भाई सुन
इसका भी मैं जवाब देना चाहूंगा संबित जी।
नहीं नहीं, सुनिए सुनिए, ये bjp congress से निकलकर आगे, दरअसल सारी पार्टियां यहां पर हैं, केसी त्यागी जी हैं जी।
लीजिए, पांच सेकंड सुन लीजिए, मैं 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 खाली कंप्लीट कर रहा हूं। दिल, दिल, दिल्ली में दिल्ली में बाराती इकट्ठी हो गई, उद्दंड बाराती इकट्ठे हो गए हैं, दुल्हन तैयार है आम आदमी पार्टी, दुल्हा का घुड़चढ़ी होगा कि नहीं आप पूछिए, बैठे हुए हैं। congress पार्टी घुड़चढ़ी करेगी, विवाह के लिए तैयार है या पूछ लीजिए।
श्वेता जी,
नहीं, लेकिन उसके लिए तो आपके आपके सहयोगी ने साथ दे दिया है,
हाँ
संबित जी, आप bjp की बात कीजिए,
केसी त्यागी जी ने कह दिया है स्पष्ट तौर पर।
नहीं नहीं, आप आदरणीय त्यागी जी बैठे हुए हैं, उसका जवाब वो खुद दे सकते हैं, मैं क्यों दूं?
आप अपना घर संभाल नहीं पा रहे हैं।
श्वेता जी, जिन राज, जिन रा, जी
नहीं नहीं, हम त्या, त्यागी जी से सवाल था, जूही जी, त्यागी जी से सवाल था कि भले ही संबित यहां पर बारात और दूल्हा और घोड़ी सबका विवरण दे रहे हैं महागठबंधन की पार्टियों के साथ और अरविंद केजरीवाल के संदर्भ में, लेकिन केजरीवाल के तो साथ आप भी खड़े हुए, आपकी पार्टी खड़ी हुई।
नहीं, ये जो आपके चैनल पे चल रहा है उससे मेरी असहमति है। पवन वर्मा जी ने जो ट्वीट किया है उसमें उन्होंने कहा है कि चीफ सेक्रेटरी जैसे महत्वपूर्ण अधिकारी के साथ जो व्यवहार किया गया है हम उसको अच्छा नहीं मानते, नंबर एक। नंबर दो, भारतीय जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर के जनता दल ने एक बार नहीं कई अवसरों पर दिल्ली को, मुझको याद है मैं नब्बे वाली संसद में था, नवी लोकसभा में, स्वर्गीय मदन लाल खुराना जी के साथ हम खड़े होते थे पार्लियामेंट में कि दिल्ली को पूर्ण राज का दर्जा दिया जाए।
सर मदन लाल खुराना जी बीमार हैं, अब अगर आप हमारे बीच में हैं।
आम आदमी पार्टी के जन्म से पहले ही,
केसी केसी जी, केसी जी आपको ठीक कर दूं, मदन लाल खुराना जी बीमार हैं मगर हमारे बीच में हैं।
सॉरी मैं माफी चाहता हूं, हाँ नहीं नहीं, मैं नहीं, मैं चाहता हूँ मेरे बड़े भाई हैं, उनकी उम्र लंबी हो, काफ़ी दिन से मेरा संपर्क नहीं था तो मैं क्षमा भी चाहता हूँ इस चैनल के माध्यम से, लेकिन उनके नेतृत्व में लोकसभा में हमने पूर्ण राज का दर्जा दिल्ली को मिलना चाहिए, इसकी मांग की थी। नंबर तीन, जो मैस दिल्ली के अंदर हो रहा है उससे ना हम केजरीवाल के समर्थन में हैं ना विरोध में है, लेकिन दिल्ली की जनता के पक्ष में है। ये मैच समाप्त होना चाहिए। इससे संदेश कहीं नहीं जाता है कि हम किसी का समर्थन कर रहे हैं या किसी का विरोध कर रहे हैं। नंबर तीन, आपके चैनल पे चल रहा है कि congress पार्टी ने हमें बुलाया है और हम जा सकते हैं। तो मैं श्वेता जी, मैं कम बोलता हूं लेकिन मुझे थोड़ा आधा मिनट का समय दिया जाए। नीतीश कुमार जी जब दिल्ली में आए थे आखिरी बार रा, राहुल गांधी जी से मिलने के लिए, तो लंबी हमारी बातचीत हुई और हम इस राय के थे कि जिस तरह से कपिल सिब्बल के प्रस्ताव को उन्होंने फाड़ करके रद्दी की टोकरी में डाल दिया था, जिसमें दागी लोगों को चुनाव लड़ने में राहत ना मिले, उसी उम्मीद के साथ हम आए थे और हम चाहते थे कि हमारी सहयोगी पार्टी के नेता भ्रष्टाचार के मामले में जेल चले गए हैं, हमारे दो कबीना मंत्रियों पर डिस्प्रपोर्शनेट के, डीआरआई के, इनकम टैक्स के ये मुकदमे चल रहे हैं, तो इस लड़ाई में, भ्रष्टाचार विरोधी लड़ाई में राहुल जी हमारा साथ दें। और उम्मीद के साथ नीतीश जी लौट आए, लेकिन हमें कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिला। लिहाजा वो परिस्थितियां अब भी समाप्त नहीं हुई हैं जिन परिस्थितियों में नीतीश कुमार जी महागठबंधन से अलग हुए थे। इसलिए हमारा दोबारा गठबंधन में जाने का कोई प्रश्न पैदा नहीं होता है। congress के मित्रों की इच्छा हो सकती है, उसका हमें कोई हर हर एक को अपना गठबंधन बढ़ाने की इच्छा हो सकती है, but I am on record on saying on behalf of JDU, JDU NDA में है, कंफर्टेबल है, कुछ चीज़ें हैं, विशेष राज का दर्जा है, और भारतीय जनता पार्टी ने और हमने मिलकर के लड़ाई लड़ी थी। आज इत्तेफाक से हमारी दिल्ली में सरकार है, और जो पंद्रहवां वित्त आयोग है श्वेता जी, उसने जाति की है बिहार के साथ, ये कोई नई मांग नहीं है। एक दो हमारे bjp के मित्र भी कहते हैं नई मांग नहीं है, मैं किसी से बहस करने को तैयार हूं।
मतलब bjp से नाराजगी JDU की नहीं है,
नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल नहीं है,
ये स्पष्ट कर रहे हैं आप।
ये सवाल है मैंने बताया, और ये सवाल JDU का नहीं है, ये बिहार का सवाल है।
जी जी जी।
जी।
हमारे साथ तृणमूल congress समर्थक गार्गा चैटर्जी भी जुड़े हुए हैं। गार्गा, दरअसल ये पूरा जो आइडिया है वो निकला ममता बनर्जी के साथ ही था। हालांकि चंद्रबाबू नायडू, माफ कीजिएगा, चंद्रशेखर राव ने भी अपनी तरफ से यह बात कही थी, लेकिन ममता बनर्जी ने इस चीज को परसू किया कि एक गठबंधन हो जो सारी पार्टियां जुड़ जाएं और वन ऑन वन मुकाबला हर जगह पर हो। लेकिन अब जिस तरीके से मायावती अकेले लड़ना चाहती हैं मध्य प्रदेश में, जबकि congress bjp की सीधी फाइट वहां पर होती है, जिस तरह से समाजवादी पार्टी कह रही है कि congress दो सीटें अधिक से अधिक उत्तर प्रदेश के अंदर अगर लोकसभा चुनाव, आपको लग रहा है ये वर्कआउट करेगा?
ये तो वर्कआउट करना ही है, ये तो बहुत अर्ली डेज हैं जिनको बोलते हैं, ये सो आगाज है। अब देखिए ये आगाज से ही ये तो भाजपा का हालत कैसा हो गया, ये आगाज से।
लेफ्ट को कितनी सीटें मिलेंगी वेस्ट बंगाल में महागठबंधन में?
ये आवाज भी नहीं निकला है। संविधान के पक्ष के जो लोग हैं उनको बयासी सीटें मिलेंगी, बयालीस सीटें मिलेंगी, क्योंकि पश्चिम बंगाल में बयालीस सीटें हैं। ये तो सभ्यता की जगह है, ठीक है। और भी एक हम बोलना चाहते हैं कि हमारे पास जो शक्ति है वो शक्ति है कि वो शक्ति जो भारत का संविधान को रक्षा करने का शक्ति है। तो ये शक्ति कोई गठबंधन ये सब नहीं है। ये ये जो रिपब्लिक है जो 1950 में बना है और जो आज शिवसेना, टीडीपी और हसमुख केसी त्यागी भी समझ रहे हैं कि वही है कि हम देखिए इनके पास तो 4000 करोड़ से मोदी का फोटो नहीं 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 सुन लीजिए, इनके पास तो 4000 करोड़ 4000 करोड़ है मोदी का फोटो लगाने का।
नहीं नहीं, देखिए देखिए, लोग मुस्कुरा रहे हैं आपकी सिर्फ इस बात को सुनकर कि लेफ्ट को कितनी सीटें मिलेंगी पश्चिम बंगाल में, तृणमूल और लेफ्ट के बीच कितनी सीटों का बंटवारा हो पाएगा?
इनके पास जय शाह है, इनके पास अदानी है, इनके पास तिरंगों को तिरंगो ना लगाने का दंगाई है।
तिरंगो,
जूही जी, आपने स्पष्ट तौर पर अपनी बात रख दी थी सबसे पहले, लेकिन अभी मुस्कुरा रही हैं।
जी।
मुस्कुरा इसलिए रही हैं कि समाजवादी पार्टी को ही सबसे ज्यादा वहां पर सशक्त मानना ही पड़ेगा congress को, या फिर आपको लग रहा है कि आकलन ही गलत हो रहा है?
नहीं श्वेता जी, मैं तो डॉक्टर पात्रा की बात पे मुस्कुरा रही थी। उन्होंने बहुत सारे प्रदेश गिनाए, उत्तर प्रदेश गिनाया, तेलंगाना गिनाया, अन्य पश्चिम बंगाल, बिहार, इन सब जगहों में अगर हमारा गठबंधन बनेगा और बन रहा है तो भी भारतीय जनता पार्टी को शायद अपने ऊपर देखने की जरूरत है, उसमें congress सम्मिलित होगी या नहीं होगी ये बात की बात है। उनको कितने सीटें मिलेंगी या हम कितनी दे पाएंगे, वो कितनी एडजस्ट कर पाएंगे, ये हम मिलकर आपस में बात कर लेंगे। लेकिन ये सारी क्षेत्रीय पार्टियां अगर साथ आ जाती हैं तो ज़रूर आपके लिए, मेरे ख्याल से भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी चुनौती होगी।
मैं जवाब देता
congress के लिए परेशान होने की जगह छोड़कर शायद अपनी चिंता करें तो बेहतर होगा। बाकी हमारा एक सकारात्मक गठबंधन है। हम बार बार कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी एक मजबूत क्षेत्रीय दल है, जैसे कि तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में अन्य क्षेत्रीय दल हैं, वेस्ट बंगाल में अन्य क्षेत्रीय दल हैं, तो एक गठबंधन उभर के आएगा जो सबके लिए एक्सेप्टेबल होगा और congress उसमें कितना एडजस्ट कर पाती है वो हमसे बड़ी पार्टी है, तो मुझे लगता है कि एक परिपक्व सोच के साथ ज़रूर वो इसमें अपनी जगह स्थापित करेंगे।
जी। गठबंधन में सवाल ये उठ रहे हैं कि congress की जगह क्या होगी, लेकिन congress कम से कम जहां तक केजरीवाल का मामला है उसमें अपने स्टैंड पर कायम रही। केजरीवाल का विरोध कर रही है समाजवादी पार्टी, केजरीवाल के समर्थन में खड़ी है। थोड़ी देर पहले समाजवादी पार्टी के नेता रामगोपाल यादव अस्पताल पहुंचे, ऐलान किया कि अगर केंद्र ने जल्द हस्तक्षेप नहीं किया दिल्ली के मामले में तो उनकी पार्टी भी धरने पर बैठ जाएगी।
सारा का सारा ड्रामा है और कुछ नहीं है। लोगों का ध्यान भटकाने के लिए ड्रामा किया जा रहा है, इसके अलावा कुछ नहीं है। इनको अपनी विफलताएं और असफलताओं से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए है, एक्सपोज हो गई है। अगर ये सरकार जो है काम करने की जगह सिर्फ धरना और प्रदर्शन ये सरकार करेगी तो काम कौन करेगा? विपक्ष का काम जो है वो सरकार कर रही है तो सरकार का काम कौन करेगा?
एक सप्ताह से ज्यादा हो गया, एक राज्य का मुख्यमंत्री धरने पर बैठा हुआ है और कोई बात करना नहीं चाहता है। ये डेमोक्रेटिक history में अनहर्ड ऑफ है कि सब आईएएस हड़ताल करें। इन पे सर्विस रूल्स के उल्लंघन का कोई कानून नहीं लागू होता है। पूरी तरह से मैं आप पार्टी के साथ, मुख्यमंत्री के साथ हूँ और जरूरत पड़ेगी तो हम लोग भी धरने पे बैठेंगे।
राहुल गांधी ने अभी तक कुछ नहीं कहा था। कुछ देर पहले उन्होंने ट्वीट करके यह जरूर कहा कि Delhi CM sitting in dharna at LG office, BJP sitting in dharna at CM residence. आगे भी और कुछ लिखा है, लेकिन इससे इतना तो स्पष्ट हो रहा है कि आम आदमी पार्टी के साथ इस मुद्दे पर कम से कम वो है नहीं। सौरभ, कभी भी इस बात को लेकर कोई दो राय थे भी नहीं कि congress पार्टी आम आदमी पार्टी के साथ खड़ी है या नहीं खड़ी है। हाँ, आप लोगों की तरफ से यह भी कहा गया कि अगर ऐसा हुआ तो हम congress के साथ नहीं खड़े रहेंगे। जो महागठबंधन की जो सारी प्लानिंग हो रही है नरेंद्र मोदी के खिलाफ एक विकल्प के तौर पर, उसमें हम congress का साथ देते हुए नहीं दिखेंगे। congress का जो पूरा रुख अभी तक रहा है, आपको वो गठबंधन का हिस्सा लग रहे हैं जो वैकल्पिक गठबंधन होगा?
देखिए, ये बात सही है कि लोग और बहुत सारी पार्टियां नरेंद्र मोदी जी का विकल्प ढूंढ रही हैं और चाहते हैं कि इस बार उनको सत्ता से हटाया जाए। मगर जिस तरह से नरेंद्र मोदी ने इंस्टीट्यूशंस का इस्तेमाल किया, चाहे वो सीबीआई हो, ईडी हो, इनकम टैक्स हो, election कमीशन हो, गवर्नर हो, लेफ्टिनेंट गवर्नर हो, ठीक उसी तरह से congress ने भी जब मौका मिला उन्होंने सीबीआई का, ईडी का, इनकम टैक्स का, लेफ्टिनेंट गवर्नर्स का इस्तेमाल किया। गवर्नर्स का इस्तेमाल करके उन्होंने भी राज्यों की सरकारों को बर्खास्त किया। तो ये दोनों ही पार्टियां जो हैं, जो सेंटर में आई हैं, इन्होंने अपने एरोगेंस का जो परिचय है समय समय पर दिया है और जब जब इन्हें मौका मिला है राज्यों के मुख्यमंत्रियों को ध्वस्त करने के लिए, उनकी सरकारें गिराने के लिए इन्होंने हमेशा काम किया है। congress से ये उम्मीद की जा रही थी कि अगर वो महागठबंधन का एक बड़ा हिस्सा बनती है तो उन्हें अपना बड़प्पन दिखाना पड़ेगा और वो बड़प्पन वो तभी दिखा सकते हैं जब वो प्रजातांत्रिक मूल्यों के लिए खड़े होंगे।
श्वेता जी,
जैसे बाकी पार्टियां उनके साथ कर्नाटका में खड़ी हुई, अरुणाचल प्रदेश में खड़ी हुई, उत्तराखंड में उनकी बर्खास्त हुई सरकार, हमने उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि भाजपा ने
तो दिल्ली में मौका छूट गया या अभी अभी हो सकता है कुछ डैमेज कंट्रोल?
श्वेता जी, इसका मैं जवाब देना चाहूंगा।
इनकी सरकार गिरा के गलत किया। मगर इनके साथ इनके साथ बिल्कुल पुडुचेरी के अंदर इनके मुख्यमंत्री के साथ बिल्कुल वैसा ही किरण बेदी कर रही हैं जैसा हमारे साथ यहाँ पे अनिल बैजल साहब कर रहे हैं। मगर इसके बावजूद इनके मुख्यमंत्री ट्वीट करके कह रहे हैं कि मैं भी धरने पे बैठना चाहता हूं, मैं अरविंद केजरीवाल का समर्थन करता हूं, ये congress के मुख्यमंत्री कह रहे हैं। मगर इसके बावजूद congress का जो राष्ट्रीय नेतृत्व है वो अपनी छोटी पेटी पॉलिटिक्स के कारण इस तरीके से अलग थलग पड़ गया। आज पूरी देश की राजनीति में सबसे अलग थलग पड़ गई है congress.
रोहन गुप्ता जी, जवाब दीजिए पहले इसका। जी
जिसका मैं जवाब देना चाहूंगा, देखिए श्वेता जी, अभी आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता ने जो बात कही, दिल्ली में आज ऐसा हाल हो गया है कि नाच ना आवे आंगन टेढ़ा। आज एक केंद्र सरकार है भाजपा की, राज्य सरकार है आम आदमी पार्टी की। यही परिस्थिति उन्नीस सौ अट्ठानवे में थी जब congress की राज्य सरकार थी और भाजपा की केंद्र सरकार थी। उसके बाद congress मेट्रो लेके आई, उसके बाद लैंड उनके लैंड रिफॉर्म्स हुए, वहां पे पावर रिफॉर्म्स हुए। मेरा सिर्फ ये कहना है कि congress पार्टी ये कह रही है कि अगर आपके बीच में डिफरेंसेस हैं तो दोनों को साथ में आके उसको सुलझाना चाहिए। आप जनता के पास क्यों जा रहे हैं, जनता को क्यों परेशान कर रहे हैं? अगर 20 फरवरी को जिस प्रकार से चीफ सेक्रेटरी के साथ बिहेवियर हुआ, उसके बाद में राज्य सरकार को आगे आके और केंद्र सरकार को भी उनकी बात सुननी चाहिए थी, पर जनता क्यों भुगते? देखिए, विचारधारा की लड़ाई में congress हमेशा से लाइक माइंडेड पार्टीज के साथ में है, पर जब दिल्ली की जनता की बात आएगी तो हमारा फर्ज बनता है एक नेशनल पार्टी होने के नाते कि दिल्ली की जनता की बात को जो सुनेगा उसके साथ हम खड़े रहेंगे।
जी।
मुझे नहीं लगता है कि जब स्टेट के मामले हो तब उसको विचारधारा के साथ जोड़ना चाहिए। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि केंद्र सरकार इतनी मजबूत है, आज राज्य सरकार सामने है, दोनों एक दूसरे पे लांछन डाल रहे हैं, कीचड़ उछाल रहे हैं। जनता का क्या हो रहा है?
जी।
लास्ट डेढ़ महीने से जनता के काम बंद पड़े, कोई कुछ नहीं करा, हमारा विरोध उसके सामने।
नहीं नहीं, जनता की भी सिर्फ बात ही हो रही है। जी संबित।
देखिए, पहली बात तो है दिल्ली हाईकोर्ट, चलिए हम आपस में लड़ रहे हैं, दिल्ली हाईकोर्ट ने आज ही लताड़ लगाया है आम आदमी पार्टी को और कहा है कि आपको किसने अधिकार दिया जाके एलजी के दफ्तर में इस प्रकार से पैर पसार के सोफे में लेटने के लिए। देखिए, हम आपस में कुछ भी करें, कम से कम संविधान और हाईकोर्ट का तो सम्मान करना पड़ेगा ना। दूसरी बात है, chief minister with no portfolio थे केजरीवाल जी, मगर मैं आज कहना चाहूंगा उनके पास एक पोर्टफोलियो है, डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामा। उनके पास वो पूरी तरह से वो पोर्टफोलियो है, सुबह से शाम तक उसी काम में लगे रहते हैं। पहले अक्यूज करते हैं, अब्यूज करते हैं और उसके पश्चात, सर आप क्यों परेशान होने, मैं आम आदमी पार्टी के खिलाफ कह रहा हूं और आप लोगों ने कहा था कि बाराती नहीं निकलने वाली है, तो परेशान क्यों हो रहे सर?
वो तो केंद्र सरकार में भी है। नहीं नहीं, आप, आपका भी तो डिपार्टमेंट है, पब्लिसिटी डिपार्टमेंट।
आप क्यों परेशान हो रहे हैं? मैं तो आपके खिलाफ कह ही नहीं रहा हूं। ये देखिए, देखिए मैं कह रहा था ना घुड़चढ़ी होगा, इंतजार करिए।
नहीं, पर मेरे खिलाफ की बात नहीं है, दोनों डिपार्टमेंट को याद कीजिए आप।
देखिए, मैं आम आदमी पार्टी के खिलाफ कह रहा हूं रोहन भाई, आप परेशान क्यों हो रहे हैं? सौरभ भाई तो शांति से सुन रहे हैं।
अरे नहीं भाई साहब, पब्लिसिटी डिपार्टमेंट आपका भी तो है।
देखिए देखिए मुझे इस बात की तकलीफ है, हम लोग दिल्ली में हैं, आप खुद जानती हैं संगम विहार में किस प्रकार से विगत कुछ महीनों के अंदर तीन लोगों की मृत्यु हो गई है, गोली मार के मारा गया है। अभी अभी चार दिन पहले एक व्यक्ति को गोली से मार दिया गया पानी के कारण। और वैसे में मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री और मंत्री जो हैं वो एक रूम में कैद हो जाते हैं, अपने आप को बंद कर लेते हैं। क्या ये लोकतंत्र का तकाजा है हर विषय में ड्रामा करना? मगर जहां तक गठबंधन का सवाल है, माया ममता बनर्जी ने इनको समर्थन दिया। आज congress पार्टी ने ममता बनर्जी के खिलाफ बयान दिया है कि ममता बनर्जी को इस प्रकार से समर्थन नहीं देना चाहिए। जो आपका शीर्षक है गठबंधन मां पेंच है, मैं कहूंगा गठबंधन में पेंच नहीं, गठबंधन पूरा का पूरा ही पेंच है।
बिल्कुल नहीं।
पेंच का नाम गठबंधन है।
आप अर्ध सत्यों के आधार पर संबित जी
ऐसा कुछ नहीं है,
जूही जी,
अपना अपना कमेंट ना बनाए।
जूही जी,
अरे मैं तो आम आदमी पार्टी को बोल रहा था, आप क्यों परेशान हो रहे हैं भैया?
ऐसा कुछ नहीं है संबित जी।
पूरा का पूरा गठबंधन ही पेंच
नहीं नहीं, आपने बताया
जूही जी,
है।
ना ममता जी के बारे में, आपने ममता जी के बारे में बोला, आप झूठ बोल रहे हैं।
रामगोपाल वर्मा अस्पताल जाते हुए वहां से वहां से निकलते हुए रामगोपाल वर्मा ने कहा कि आज तक ऐसा नहीं हुआ था कि ब्यूरोक्रेट्स इस तरीके से निकले और अरविंद केजरीवाल के खिलाफ उन्होंने इस तरीके से किया, अनप्रेसिडेंटेड है।
जी। जी।
हालांकि जब जजेस बाहर निकले थे और जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उस मुद्दे पर उनकी ये राय नहीं थी, क्योंकि वो किसी और के खिलाफ थी, ये किसी और के खिलाफ है, इसीलिए इस तरह की बात की जा रही है।
जी।
आपको नहीं लग रहा है कि मुद्दों को छोड़कर केवल इन्हीं चीजों को आप लोग जोड़ रहे हैं यहां पर?
जी।
देखिए, आम आदमी पार्टी से समाजवादी पार्टी का डायरेक्ट कंपटीशन नहीं है। अगर यूपी में उनकी सीटें होती, उनको सीटें आपको देने होती, वहां पर भी आप लोग यही कर रहे होते। जो congress और आम आदमी के बीच का फ्रिक्शन दिख रहा है वो इसी वजह से ना कि दिल्ली में दोनों देख रहे हैं अपने फ्यूचर को।
नहीं श्वेता जी, नहीं श्वेता जी, ये वास्तव में अनप्रेसिडेंटेड है कि एक चुनी हुई सरकार, भारतीय जनता पार्टी की भी अगर सरकार होती कहीं तो एक चुनी हुई सरकार से वहाँ का गवर्नर या वहाँ का लेफ्टिनेंट गवर्नर बातचीत न करे और आईएएस ऑफिसर्स को इतना मलाल हो कि वो कह रहे हैं ये तो हम लोग को जब पेपर्स हम लोग देखेंगे तब पता लगेगा कि किसने काम बंद किया, किसने क्या किया, लेकिन आईएएस ऑफिसर्स काम नहीं कर रहे हैं, वो अपने मुख्यमंत्री के खिलाफ खड़े हैं और एलजी उसमें इंटरवीन नहीं कर रहे हैं। दिल्ली है हमारे राष्ट्र का कैपिटल है, प्रधानमंत्री भी देख रहे हैं, होम मिनिस्टर भी देख रहे हैं, एक्चुअली उनके कैरेक्टर रोल्स लिखने की पावर अरविंद केजरीवाल जी के पास नहीं है। और ये हम जानते हैं कि अगर कोई प्रिंसिपल सेक्रेटरी या सेक्रेटरी ना चाहे तो आपकी फाइल्स नहीं क्लियर होंगी। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर तो एक संवैधानिक पद है, उनमें इतना क्या अहंकार। चलिए चुनी हुई पार्टियों पर आप कुछ भी इल्जाम लगा सकते हैं, क्या आप पहल नहीं कर सकते थे? दिल्ली हाईकोर्ट ने जो प्रश्न पूछा वो उनके दायरे में बिल्कुल सही था कि ऐसा क्या हो गया, अगर उसको हम मैक्रो लेवल पे लें कि एक मुख्यमंत्री को वहां क्यों बैठना पड़ा, इस बारे में कुछ तो लेफ्टिनेंट गवर्नर जी बोलेंगे कि बताएंगे। और समाजवादी पार्टी किसी भी लोकतांत्रिक सरकार, चुनी हुई सरकार के साथ खड़ी होगी, वो किसी भी पार्टी की हो। ये गठबंधन में कोई पेंच नहीं है, गठबंधन में जो पेंच ढूंढने की कोशिश कर रहा है, आ, मुझे लगता है कि थोड़ा सा अपनी पार्टी पे ध्यान दे ले। गठबंधन अलग है, लेकिन हम आम आदमी पार्टी के साथ इस तरह के बर्ताव में बिल्कुल साथ हैं। और जैसा हमारे सीनियर लीडर रामगोपाल यादव जी ने कहा कि जरूरत पड़ी तो हम भी उनका ज्वाइन करेंगे।
जी, हम अखिलेश जी आएंगे धरने के लिए,
जी जी श्वेता जी, श्वेता जी हम लोग तो जाएंगे ही और बाकी
ये सब धरने में रहेंगे,
ले लेंगे।
देखा जाएगा आगे।
हम करने में रहेंगे, यही फर्क रहेगा।
चलिए संबित, हम आगे आपसे बात करेंगे, लेकिन केसी त्यागी जी, आपको अभी की स्थिति जो आप दिल्ली में देख रहे हैं, दिल्ली की जनता तो बस देख ही रही है, ताक रही है, मुंह ताक रही है सबका कि भाई कौन गलत कौन सही, सबकी बातें ही हैं, सबकी बातों पर ही देखकर विश्वास करना है।
कहाँ, दिल्ली में?
सब अपने अपने फोटोग्राफ्स ट्वीट कर दे रहे हैं, चाहे वो आईएएस एसोसिएशन हो चाहे दिल्ली सरकार हो। लेकिन इस सब के बीच आपको लगता है कि जब टकराव इस स्थिति में पहुंचता है, अफसर जो होते हैं वो इस तरीके से मनमानी कर सकते हैं अगर केंद्र की सरकार चाहे तो? आप लोग क्योंकि जब bjp की सरकार थी और आप लोग उस गठबंधन का हिस्सा नहीं थे तब बिहार में सरकार चल रही थी।
देखिए, ये डिबेट का मुद्दा है। हमारे और आम आदमी पार्टी के नेताओं के बहुत अच्छे रिश्ते रहे हैं। हमने कई मौक़ों पर एक दूसरे की मदद भी की है। और एक चीज़ हम सबको स्वीकार करनी चाहिए कि आम आदमी पार्टी ट्रेडिशनल पार्टी नहीं है, ये कन्वेंशनल पार्टी नहीं है। इसका जन्म ही सड़क पे हुआ है, आंदोलन में हुआ है।
अनार्किस्ट पर।
ये हमारी congress या bjp की तरह से पार्टी नहीं है। अनार्किज्म भी मैं, मैं संबित जी कोई बुरा नहीं है, मैं भी अनार्किस्ट हूँ। जो राज्य की स्थापित मूल्य हैं वो सारे सही हों, मैं ऐसा नहीं मानता। इसलिए अनार्किज्म भी एक पॉलिटिकल फिलोसफी है और दुनिया के कई मुल्कों में लोग अनार्किज्म को अप्रिशिएट करते हुए स्टडी सेंटर भी चलाते हैं। मुझको भी एक दो जगह जाने का मौका मिला है, तो खैर छोड़िए, वो आज का मुद्दा नहीं है। लेकिन क्या चीफ सेक्रेटरी को रात को 12 बजे बुला करके चुने हुए प्रतिनिधि को ह्यूमिलिएट करने का अधिकार है? कई सवाल हैं इसमें। इसमें यह भी सवाल है कि क्या लीगली इलेक्टेड गवर्नमेंट को काम ना करने देना चाहिए, ये किसने बताया है? और जहाँ तक पूर्ण राज का दर्जा है, आम आदमी पार्टी के जन्म से पहले, मैं पहले भी कह चुका हूँ अपने जनसंघ के भाजपा के मित्रों के साथ, हमने पूर्ण राज के दर्जे की मांग पहले भी उठाई है। इसलिए इस डेडलॉक को समाप्त करना चाहिए। ये केजरीवाल जी के समर्थन या विरोध का नहीं है, ये दिल्ली की जनता राहत महसूस करे, उसको राहत देने का प्रयास करना चाहिए।
जी। जी वाकई, और कौन पहले समझ जाए इस चीज को संबित, यही यही बात है। राजनीति से अलग कम से कम कुछ कोई कोई निपटारा तो ढूंढने की कोशिश
देखिए, मैं इसमें एक आपको छोटा उदाहरण दे रहा हूं। आज जो केजरीवाल जी एलजी के घर के अंदर कर रहे हैं, इसके बारे में बाद में हम चर्चा करेंगे, मगर एक छोटा सा बिंदु इसमें से उभरता यह है कि is this the way the country is going to be governed. आप देखिए, ये जो महागठबंधन की बात हो रही है कि हमारा इससे नहीं बन रहा है, वो हमें नहीं मान रहा है, अगर इसी प्रकार धरने से गवर्नेंस होने वाला है 19 में, तो ये अस्थिरता का परिचायक है और हिंदुस्तान की जनता बारीकी से इनको देख रही है। दूसरी बात है, केजरीवाल जी याद करिए एंटी कांग्रेसिज्म थे कि वो congress के खिलाफ उन्होंने अपना मोर्चा खोला था और उन्होंने तेरह लोगों की एक लिस्ट जारी की थी।
बिल्कुल नहीं।
उन्होंने कहा था विश्व के सबसे भ्रष्टतम लोगों में से ये तेरह लोग हैं, और मुझे अगर सही तरीके से याद है तो पांच या छह नंबर वन पे मेरे ख्याल से लालू प्रसाद यादव थे, और उन्होंने धृष्टता की थी कि सिटिंग राष्ट्रपति जी का भी नाम उस समय इंक्लूड किया था प्रणब मुखर्जी जी का, उसमें काफी डिबेट हुआ था।
आप उनकी सारी बात सही मानेंगे क्या?
और आप देखिए उसी लालू प्रसाद यादव को जाके इन्होंने गले लगाया। तो ये जो अस्थिरता दिख रही है अपने आइडियोलॉजी में, और यहां खुद केसी जी बैठे हैं, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज है, चाहे वो समाजवाद हो, चाहे केसीजी की पार्टी हो, सारी पार्टी का जन्म एंटी कांग्रेसिज्म से हुआ है, चाहे वो ममता जी की पार्टी ही क्यों ना हो, congress के विरोध में इन पार्टियों का जन्म हुआ है।
संबित जी।
क्योंकि हम शो में गठबंधन की चर्चा कर रहे हैं, इसलिए सौरभ मैं धरना नहीं बल्कि गठबंधन की बात यहां पे सवाल आपसे पूछना चाहती हूं कि दिल्ली में जरूरत पड़ी, क्योंकि तीन ही पार्टियां यहां पर हैं, bjp, congress और आम आदमी पार्टी का प्रेजेंस है। आप जितने मजबूत हैं उसे देखते हुए क्या यहां पर आप सीट शेयरिंग के लिए तैयार होंगे, जिस तरह का सजेशन ममता बनर्जी देती हैं bjp के खिलाफ?
देखिए, कई कई बार पिछले महीने अखबारों के अंदर सुबह सुबह congress के ही नेताओं द्वारा सोर्सेज के हवाले से खबर चलाई गई, टीवी में भी चलाई गई, अखबारों में भी चलाई गई, और शाम को congress के ही नेता अजय माकन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके हमें गाली देते हैं और कहते हैं कि ऐसी कोई खबर नहीं है, हमारी congress से कोई बातचीत नहीं हो रही, ना हम congress के साथ किसी भी तरीके का गठबंधन या अंडरस्टैंडिंग करना चाहते हैं। congress के लोग ही ये अफवाहें फैला रहे हैं और खुद ही सुबह अफवाह फैलाते हैं और खुद ही उसको डिनाई करते हैं और हमें गालियां देते हैं। तो मैं ये बात बिल्कुल साफ कर देना चाहता हूं कि हमारा congress के साथ कोई गठबंधन, <coughs> कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है और ना ही हम करना चाहते हैं।
जी गार्गा, ममता बनर्जी की पूरी राजनीति एंटी लेफ्ट रही है। हमने उनको आंदोलन करते उनके जवानी के दिनों से देखा है, जब वो congress में भी थी, सर किस तरीके से उनका फूटा था। आज की तारीख में क्या आप ये उम्मीद लगा रहे हैं कि ममता बनर्जी लेफ्ट के लिए सीटें छोड़ेंगी पश्चिम बंगाल में?
ये उत्तर हम बार बार दे चुके हैं कि जहां का जहां जहां जिसका वर्चस्व है और जहां bjp ज्यादा कोई फैक्टर नहीं है, वहां फैक्टर नहीं करता है कि कौन गठबंधन में है, ठीक है।
नहीं दिया ना।
जैसे ममता बनर्जी ने बोल दिया कि केरला में लेफ्ट वर्चस्व में है, पश्चिम बंगाल में तृणमूल वर्चस्व में है, जहां जैसे उत्तर प्रदेश, जहां ये जो फैक्टर्स हैं, जहां जो बटा हुआ है विरोधी वोट, वहां तो ये फैक्टर है ना, क्योंकि जहां संविधान के पक्ष में जो है वो अगर जीतेंगे ही तो उनसे गठबंधन गठबंधन का कोई मायने नहीं है। एक और बात है, जो तानाशाह जो है उनका फाइट जो है वो तानाशाही का अगेंस्ट था और राज्य के अधिकार के पक्ष में था। यहां जो हम देख रहे हैं कि राज्य का अधिकार को कुचल कुचला जा रहा है। यहां एक सरकार है दिल्ली का जो लोगों ने इलेक्ट किया, जिसको वो जो नरेंद्र मोदी है इनका, नरेंद्र मोदी इनका आके बोला कि अगर
नहीं नहीं, आपके भी प्रधानमंत्री हैं,
ये नरेंद्र मोदी है
हमारा
अभी तो आपके भी
इनका, मतलब किस प्रकार के
सरकार होगा तो
प्रधानमंत्री हैं
भाषा का प्रयोग।
अच्छा होगा, केंद्र राज्य का एक ही सरकार होगा, वो अब काम नहीं करने दे रहा है।
जी।
यहाँ इनका जो सीएम फेस था उनको
कुछ पदों के
नहीं,
पौंडीचेरी
लिए सम्मान होना
इनके प्रधानमंत्री
में भेजा गया,
चाहिए, व्यक्तियों के लिए आप
भी ममता जी हैं।
ठीक है।
आगे का इंतजार कर लीजिए 19 के चुनावों का।
नरेंद्र मोदी जो है, नरेंद्र मोदी तो है ना,
मैं मैं जी
नहीं नहीं, ऐसे कुछ देखिए, आप लोग यंग प्रवक्ता हैं, कम से कम अपने प्रधानमंत्री के लिए ठीक तरह के शब्दों का प्रयोग करिए। बाकी मैं मुद्दे पर आता हूं।
नरेंद्र मोदी है, कौन है?
ठीक है, ठीक है, ठीक है। देखिए मुद्दा यह है, सुन लीजिए गार्गा जी, सबसे महत्वपूर्ण बात गठबंधन का डिबेट आज हो रहा है।
हाँ कौन है? मुद्दा है नरेंद्र मोदी।
देखिए इसमें अभी अभी तृणमूल congress के प्रवक्ता ने क्या कहा?
अरे मुद्दा तो ऑयल कंपनी तो नहीं है ना, ऑयल कंपनी डायरेक्टरशिप तो मुद्दा नहीं है। आप इतने उछल गए क्यों?
तृणमूल congress के प्रवक्ता ने कहा कि बंगाल में लेफ्ट डज नॉट मैटर.
प्रॉब्लम क्या है आपका?
तो पहले भी लेफ्ट हम जो लड़ रहे थे तो बंगाल में तो टीएमसी ही bjp के खिलाफ लड़ रही थी ना, तो वही अभी भी होगा।
चलिए समय।
हम तो स्वाभाविक है जो परिस्थितियां थी 2014 में उसमें परिवर्तन कहां आया आप बता दीजिए।
अरे 296 में तीन सीटें मिले इनको।